राहूल मैदी के फैंस ने कुछ ऐसा कह दिया कि दिशा परमार थोड़ा नाराज हो गई है जिसके बाद हर कोई अब भावी जी को मनाने में लगा हुआ है आकिर ऐसा क्या हुआ है मैं हीना कुमावत फिल्म इंडो पर आपको बताऊंगी तो राहूल और दिशा ने एक इंटर्व्यू दिया जिसमें उन्होंने शायद दिशा ने कुछ बाते कही हुँगी जिसके बाद एक फैं ने लिखा तो अल दिशा वांट इस तो इस तो इट वाई राहूल विल बी कुकिंग फर हर as she's saying she can't cook, can't do task, she's boring, she don't want to do KKK, Big Boss, she don't want to work in any telly for now, I want this life, God please तो एक यूजर ने लिखा कि उसको खाना पकाना नहीं आता, राहूल बनाता है, वो खाती है, उनको KKK नहीं करना, Big Boss नहीं करना है, उनको पर टैली शो नहीं करना है वो उनका कहना है कि बहुत बोर है, तो मुझे भी काश ऐसी life मिली होती, जैसे ही इस user नहीं ये डाला, जिस पर दिशा ने reply किया, yes, because it's not everyone choice to do Big Boss और खत्रों के खिलाडी, and yes, I am lucky, because I chose to do things on my terms, and not because I just want to sit and eat, तो ये जो है दिशा ने जैसे ही reply किया, उसके बाद, users जो है, जो आगिया है, और उन्होंने कहा कि लगता है कि भावी जी ने याने की दिशा ने बातों को अलग तरीके से ले लिया, जो fan है, उसके कहने का मतलब ये नहीं था, fan जो है, वो ये कह रहा था, कि देखो, राहूल कितना comfort प्रोवाइट करा रहा है, कि दिशा की life कितनी अच्छी है, तो एक ने लिखा, you took her intention wrong, she just wanted to say something else, but it's sounding different, ऐसा बिलकुल मस सोच यो, कि हम कुछ गलस सोच रही है, या बुरा सोच रही है आपके लिए, लेकिन, हाँ, ऐसा बिलकुल भी उसने नहीं बोला है, जिस पर एक ने लिखा, कि I saw this, it's sad, how you all didn't even take a second before judging her, I might not agree, but she has returned, but it's her account, and she is open to express, एक ने लिखा, कि don't worry, हमें पता ही कि तुमारा intention ऐसा नहीं था, उसने कुछ misunderstand कर लिया है, तो परिशान मतो, RKV जो है, RKV को RKVS बहुत प्यार करते हैं, और उतना ही भावी जी को भी प्यार करते हैं, लगता है, भावी जी ने बात को अलग मतलम में ले लिया है, तो इस तरीके से भावी जी कुछ गलत फेहमे के वज़े से नराज हो गई, जिसके बाद अब RKVS भावी जी को मनाने में लगे हुए हैं,